ओम शान्ति सत्रा अगस्त दो हजार बाइस बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे बाप तुम्हें बेहद का सामचार सुनाते हैं तुम अभी स्वदर्शन चक्रधारी बने हो तुम्हें 84 जन्मों की स्मृती में रहना है और सबको यह स्मृती दिलानी है प्रश्ट शिव बाबा का पहला बच्चा ब्रह्मा को कहेंगे विश्णू को नहीं क्यों? उत्तर क्योंकि शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा ब्रामन संप्रदाय रचते हैं अगर विश्णू को बच्चा क्या है तो उनसे भी संप्रदाय पैदा होनी चाहिए परन्तु उनसे कोई संप्रदाय होती नहीं विश्णू को ही मम्मा बाबा भी नहीं कहेंगे वह जब लक्ष्मी नारायन के रूप में महराजा महरानी है तो उनको अपना बच्चा ही मम्मा बाबा कहते हैं ब्रह्मा से तो ब्रामन संप्रदाय पैदा होते हैं धारना के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट उची कमाई करने के लिए बुद्धी का योग और सबसे तोड़ एक बाब से जोड़ना है सचे बाब को याद कर सचखंड का मालिक बनना है दूसरी पॉइंट जैसे ब्रह्मा बाब ज्ञान को धारन कर संपूर बनते हैं ऐसे ही बाब समान संपूर बनना है ब्रदान अटूट निश्य के आधार पर विजे का अनुभव करने वाले सदा हर्शित और निशिंत भव निश्य की निशानी है मनसा वाचा कर्मना संबंद संपर्ख हर बात में सहज विजेई जहां निश्य अटूट है वहां विजे की भावी टल नहीं सकती ऐसे निश्य बुद्धी ही सदा हर्शित और निश्यंत रहेंगे किसी भी बात में यह क्या क्यों कैसे कहना भी चिंता की निशानी है निश्य बुद्धी निश्यंत आत्मा का स्लोगन है जो हुआ अच्छा हुआ अच्छा है और अच्छा ही होना है वह बुराई में भी अच्छाई का अनुभव करेंगे चिंता शब्द की भी अविद्या होगी स्लोगन सदा प्रसन्नचित रहना है तो बुद्धी रूपी कंप्यूटर में फुल स्टॉप की मात्रा लगाओ ओम शान्ती